है। जी हाँ, आज हम बात करने वाले हैं TET परीक्षा के बारे में। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे TET क्या होता है, TET हमें क्यों देना चाहिए, TET एग्ज़ाम की योग्यता क्या होती है, इसके एग्ज़ाम के पैटर्न के बारे में, एग्ज़ाम की एज लिमिट क्या है और TET एग्ज़ाम में पासिंग मार्क्स कितने होते हैं। इससे संबंधित सभी महत्वपूर्ण जानकारी दोस्तों आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो अगर आप भी सरकारी स्कूल में टीचर बनना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से एंड तक देखें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक करें और हमारे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, ताकि ऐसी ही एजुकेशनल वीडियो आपको डेली मिलती रहे। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं TET TET यानी टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, हिंदी में इसे शिक्षक पात्रता परीक्षा कहते हैं। दोस्तों, TET है क्या, सबसे पहले इसकी बात कर लेते हैं। TET kya hai? तो TET यह एक शिक्षक पात्रता परीक्षा है जो कि राज्य और केंद्र सरकार द्वारा आयोजित की जाती है। इस एग्ज़ाम को देश के सभी सरकारी स्कूलों में होने वाले शिक्षक की रिक्तियों के पूरा करने के लिए आयोजित किया जाता है। दोस्तों, आपको बता दूं कि वर्ष 2011 के बाद से भारत सरकार ने शिक्षण स्तर को बेहतर बनाने के लिए बीएड के साथ TET यानी टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट की परीक्षा को उत्तीर्ण करना भी अनिवार्य कर दिया है। मतलब कि यदि आप TET पास नहीं कर पाते हैं तो आप टीचर की सरकारी नौकरी नहीं कर सकते हैं। यदि कोई भी विद्यार्थी शिक्षक बनना चाहता है तो उसे TET की परीक्षा को पास करना ज़रूरी है। तो चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं TET कितने प्रकार के होते हैं। तो दोस्तों, TET जो है वो दो प्रकार के होते हैं, एक जिसे हम पेपर फर्स्ट कहते हैं और दूसरा दोस्तों पेपर सेकंड। पेपर फर्स्ट दोस्तों उनके लिए होता है जो फर्स्ट टू फिफ्थ तक के बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं, और पेपर सेकंड उनके लिए होता है जो सिक्स टू एट तक के बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं। यदि कोई फर्स्ट से लेकर आठ तक पढ़ाना चाहता है तो वो पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड दोनों दे सकता है, राइट। TET क्लियर करने के बाद दोस्तों आप शिक्षक नहीं बन जाते हैं। TET करने के बाद आप शिक्षक बनने के लिए योग्य हो जाते हैं। और जब भी किसी सरकारी स्कूल में शिक्षक की वैकेंसी निकलती है तो वहाँ पर आप अप्लाई करके उस एग्ज़ाम को क्लियर करके शिक्षक बन सकते हैं और अपने ड्रीम जॉब को प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए अब हम आपको बताते हैं TET एग्ज़ाम कब होते हैं। तो दोस्तों, TET एग्ज़ाम को लेकर कोई निश्चित तिथि नहीं है, ये साल भर में आयोजित किए जाते हैं और Cbse द्वारा इसका आयोजन होता है। TET परीक्षा दोस्तों एक बार होती है या दो बार होती है, ये इस पर निर्भर करता है कि किस साल कितने ज़्यादा टीचर की वैकेंसीज है, राइट। TET नेशनल लेवल पर और स्टेट लेवल पर दोनों किए जाते हैं। यानी अगर हम सेंट्रल लेवल की बात करें तो CTET का आयोजन किया जाता है और स्टेट लेवल की बात करें तो दोस्तों जैसे UPTET हो गया, राइट, UPTET हो गया, बिहार TET हो गया, हरियाणा TET, STET हो गया, ऐसे सभी राज्य अपने यहाँ पर टीचर वैकेंसीज पूरा करने, एक चेक करने के लिए TET का आयोजन करते हैं। अगर आपने सेंट्रल यानी CTET को क्लियर कर लिया है तो आप पूरे भारत में किसी भी सरकारी स्कूल में अगर वैकेंसी निकलती है तो वहाँ वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप TET यानी स्टेट TET करते हैं तो आप पर्टिकुलर स्टेट में ही अपनी नौकरी कर सकते हैं या परीक्षा देकर वहाँ पास होकर सरकारी नौकरी प्राप्त कर सकते हैं और पढ़ा सकते हैं। ये क्लियर होगा दोस्तों। अब बात हम करते हैं दोस्तों TET एग्ज़ाम कितनी बार आप दे सकते हैं। तो रिज़ल्ट आने पर दोस्तों, यानी मान लेते हैं अगर आप किसी बच्चे ने 2019 में TET का एग्ज़ाम दिया और वो अच्छे नंबरों से पास हो गया, फिर भी यदि उसे लगता है कि मैं और अच्छा नंबर प्राप्त कर सकता था इस एग्ज़ाम में, तो अपने स्कोर को अच्छा करने के लिए वो 2020 वाले TET एग्ज़ाम में भी बैठ सकता है, वो दोनों पेपर दे सकता है, जिससे उसे उसकी जो मेरिट लिस्ट और भी अच्छी हो सकती है। अब मान लेते हैं कोई छात्र जो है TET पास नहीं कर पाया, तो वो जब तक उसकी एज लिमिट है क्राइटेरिया की, वो तब तक एग्ज़ाम दे सकता है, यानी TET जो है दोस्तों अनलिमिटेड दिए जा सकते हैं, परंतु एज लिमिट के अनुसार। ये क्लियर हो गया। अब बात करते हैं दोस्तों TET एग्ज़ाम कौन दे सकता है, यानी TET एग्ज़ाम देने के लिए क्या योग्यता होती है, एलिजिबिलिटी क्या होती है। सबसे पहले दोस्तों TET एग्ज़ाम के लिए क्लास ट्वेल्थ पास आउट होना चाहिए, यानी 50% मार्क्स के साथ क्लास ट्वेल्थ पास आउट होना चाहिए, चाहे आप किसी भी स्ट्रीम से हो, चाहे आर्ट्स से हो, चाहे साइंस से हो, चाहे कॉमर्स से हो, या आप किसी भी स्कूल से हो सकते हैं, स्टेट बोर्ड से हो सकते हैं, सेंट्रल बोर्ड से हो सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको दो साल का डिप्लोमा होना चाहिए। अगर आपने डिप्लोमा कर लिया है तो आप जो है क्या दोस्तों प्राइमरी टीचर के लिए एलिजिबल हैं। अगर आप फाइनल ईयर में हैं तब भी आप एग्ज़ाम के लिए योग्य हैं। यदि ये आपके पास नहीं, यदि आप इस क्राइटेरिया को पूरा नहीं करते हैं तो उसके अलावा भी दोस्तों आप इसको पूरा कर कर आप एग्ज़ाम दे सकते हैं, यानी क्लास ट्वेल्थ विद फिफ्टी प्रतिशत मार्क्स। और इसके साथ साथ दोस्तों आपके पास चार साल की डिग्री होनी चाहिए elementary bachelor elementary of education की, तो भी आप जो है TET एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल हैं। अगर आपके पास ये भी योग्यता नहीं है तो आप दोस्तों ग्रेजुएशन में आपके 50 मार्क्स के साथ साथ है ना, आप two year diploma elementary education में आपके पास होना चाहिए। फिर भी इसके ये पूरा करने पर भी आप क्या कर सकते हैं, एग्ज़ाम दे सकते हैं। यानी इन तीनों में से क्राइटेरिया में से किसी एक क्राइटेरिया अगर अगर पूरा करते हैं, किसी एक योग्यता को अगर पूरा करते हैं तो आप एग्ज़ाम दे सकते हैं TET का, राइट। चलिए ये दोस्तों पेपर फर्स्ट के लिए है, यानी प्राइमरी टीचर के लिए, और इस इसका जो समय होता है प्राइमरी टीचर का पेपर का दोस्तों वो होता है ढाई घंटे का, यार ठीक है ना दोस्तों, ढाई घंटे का समय होता है।
अब बात करते हैं दोस्तों पेपर टू यानी जूनियर टीचर एलिजिबिलिटी चेक करते हैं, इसमें क्या क्या होना चाहिए। जूनियर टीचर के लिए दोस्तों ग्रेजुएशन पास होनी चाहिए, यानी ग्रेजुएशन क्या होना चाहिए। इसके साथ साथ appearing in the final year of two year diploma in the elementary education, या ये कैटेगरी आप पूरा करते हो तो भी आप दे सकते हैं। इसके अलावा ग्रेजुएशन विद एटलीस्ट फिफ्टी प्रतिशत मार्क्स प्लस अपेयरिंग और have pass the first year of B Ed, ये एक क्राइटेरिया है। इसके अलावा दोस्तों ट्वेल्थ पास विद फिफ्टी प्रतिशत मार्क्स होने चाहिए, पास और appearing for the final year of B L Ed is eligible. तो ये जरूर इन तीनों में से अगर आप कोई एक क्राइटेरिया पूरा करते हैं इसके बाद आप जूनियर टीचर के लिए एलिजिबल हो जाएंगे, आप पेपर दे सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब योग्यता हमने देख ली। अब बात करते हैं कि एज लिमिट कितनी होती है TET एग्ज़ाम देने के लिए। TET एग्ज़ाम देने के लिए दोस्तों जनरल की जो एज लिमिट होती है वो होती है 18 से 35 साल तक, यानी अगर आप 18 से 35 साल तक के अंदर हैं तो आप TET एग्ज़ाम दे सकते हैं। ओबीसी के लिए दोस्तों 18 से 37 साल तक है। एससी और एसटी के लिए 18 से 40 साल तक और फिजिकल हैंडीकैप के लिए 18 से 45 ईयर तक जो है एग्ज़ाम दे सकते हैं, राइट। चलें अब हम बात करते हैं दोस्तों कि TET एग्ज़ाम का पैटर्न क्या होता है। दोस्तों किसी भी एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए उसके एग्ज़ाम पैटर्न को जानना बहुत ज़रूरी होता है। तो TET एग्ज़ाम दोस्तों पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड दोनों में सौ सौ जो मतलब जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो डेढ़ सौ डेढ़ सौ नंबर के क्वेश्चन होते हैं। अगर हम बात करें दोस्तों इसमें जो पेपर पूछा प्रश्न पूछे जाते हैं तो इसमें अगर बात करें तो चाइल्ड एंड डेवलपमेंट से पूछे जाते हैं तीस क्वेश्चन तीस नंबर के, लैंग्वेज वन या हिंदी हो सकता है, लैंग्वेज टू में दोस्तों अगर हम बात करें तो इंग्लिश, इसी इसी प्रकार से मैथमेटिक्स है ना, इन्वायरमेंटल स्टडीज़ है ना, सोशल स्टडीज़, इससे संबंधित कुल मिलाकर दोस्तों 150 जो नंबर के प्रश्न होते हैं, राइट। और 150 का पेपर होता है आपका ढाई घंटे का। ठीक इसी तरह का एक पेपर आपका क्या होता है दोस्तों, 150 नंबर का पेपर कहाँ होता है आपका, सेकंड पेपर में, यानी जैसा पेपर फर्स्ट में हुआ है वैसा ही पेपर आपको दोस्तों पेपर सेकंड में भी होगा, यानी डेढ़ डेढ़ सौ नंबर के पेपर होते हैं और दोनों की जो समय लिमिट होती है वो होती है दोस्तों ढाई घंटे की। ठीक है, सब्जेक्ट क्या क्या होता है मैं आपको दोबारा बताता हूँ एक बार, सब्जेक्ट में क्या क्या होता है दोस्तों। तो उसमें सब्जेक्ट होता है पहले चाइल्ड एंड डेवलपमेंट, ठीक है, इसके अलावा लैंग्वेज वन, लैंग्वेज वन दोस्तों हिंदी और लैंग्वेज टू का होता है इंग्लिश, राइट। इसके अलावा अगर हम बात करें तो मैथमेटिक्स, मैथ, इन्वायरमेंटल स्टडीज़ और सोशल स्टडीज़ से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। कुल डेढ़ सौ नंबर का पेपर होता है दोस्तों। पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में किए जाते हैं, राइट, दोनों लैंग्वेज में पेपर करवाए जाते हैं। तो हिंदी मीडियम वाले भी आसानी दे सकते हैं और इंग्लिश मीडियम वाले भी आसानी से पेपर को दे सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों कि एक इससे पहले हम बात करने वाले हैं, एक प्रश्न रह गया था कि TET पासिंग मार्क्स कितने होते हैं। तो TET पासिंग मार्क्स जो दोस्तों होते हैं, अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो यानी आपके 150 में से 90 नंबर आने चाहिए तो आप क्या हो जाएंगे, पास हो जाएंगे। तो यानी 60% कुल मार्क्स होने चाहिए। यदि आप ओबीसी से हैं, फिजिकल हैंडीकैप्ड हैं, एससी एसटी डिपेंडेड है ना, आप एक्स मैन सर्विस से हैं, तो जो आपकी कट ऑफ जाएगी दोस्तों 55% जाएगी। यानी अगर 150 में से आपके 83 मार्क्स आते हैं तो आराम से आप क्या कर सकते हैं दोस्तों, एग्ज़ाम क्वालिफाई कर सकते हैं। चलें अब हम बात कर लेते हैं कि TET एग्ज़ाम का जो सर्टिफिकेट है कितने दिनों तक के लिए मान्य होता है। इसी में अब बदलाव किया गया है। TET रिजल्ट आने के बाद से सर्टिफिकेट की जो वैधता होती है दोस्तों वो डेढ़ से सात ईयर तक होती है। यानी मान लेते हैं कि कोई विद्यार्थी ने जो पहले पहले की बात कर रहे हैं, अभी तो चेंज हो गया है, पहले कोई विद्यार्थी ने अगर 2011 में TET एग्ज़ाम जनवरी में क्लियर किया, एक जनवरी को 11 में, तो वो एक जनवरी 2011 से 2018 तक उसका जो TET सर्टिफिकेट है दोस्तों वो मान रहती थी, यानी सात साल तक। और सात साल तक यदि वो टीचर नहीं बनता था दोस्तों तो ये उसे दोबारा सात साल के बाद एग्ज़ाम देना पड़ता था। लेकिन दोस्तों अब तीन जून 2021 को शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल ने इस TET क्वालिफाइड सर्टिफिकेट को पूरी तरह से बदल दिया। यानी अब क्या हो गया दोस्तों, TET में नए बदलाव कर दिए गए हैं, यानी तीन जून 2021 लागू कर दिया गया है। केंद्र सरकार ने टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी TET क्वालिफाइंग सर्टिफिकेट को दोस्तों अब लाइफ लाइन यानी लाइफ टाइम के लिए वैलिड कर दिया है। यानी अगर आप एक बार TET एग्ज़ाम पास कर लेते हैं तो आप लाइफ टाइम तक उसका प्रयोग करके टीचर बन सकते हैं। यानी अब आपको कोई लिमिटेड पीरियड नहीं है, पहले जो सात साल का लिमिटेड पीरियड था उसे अब समाप्त कर दिया गया है। यानी अब एक बार अगर आपने TET एग्ज़ाम क्लियर कर लिया तो आप टीचर की वैकेंसी जब मर्जी भी आए आप भर सकते हैं। इसी के साथ ही शिक्षा मंत्रालय द्वारा जारी बयान के मुताबिक दोस्तों यह फैसला 10 साल पहले से लागू किया गया है। यानी इन सालों के दरमियान यानी 2011 से लेकर अब तक जिनके भी प्रमाण पत्रों को पीरियड पूरा हो चुका है वे भी अब शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए एलिजिबल होंगे। यानी अगर कोई व्यक्ति, कोई छात्र जो है 2011 में TET क्लियर कर लिया, राइट, तो 2018 में उसका TET जो पीरियड था वो समाप्त हो गया, और अगर वो दोबारा क्लियर नहीं कर पाया तो अब अब 2021 से दोस्तों उसके जो पूरे जो सर्टिफिकेट थी वो पूरे लाइफ टाइम के लिए लागू हो जाएगी। यानी अब उसे दोबारा TET क्लियर करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, वो अपने मेरिट लिस्ट को मार्क्स और बढ़ा सकता है। इसके साथ देखते हैं वर्ष 2011 से पहले TET पास करने वाले उम्मीदवारों के लिए ये नियम लागू नहीं होगा। दोस्तों उन छात्रों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है जो छात्र अपने जो उनका जो टाइम लिमिट पीरियड था वो समाप्त हो गया था, तो उनके लिए खुशखबरी है और बहुत खुशी का माहौल है। अब वो परीक्षा के लिए पात्र हैं और एग्ज़ाम दे सकते हैं किसी भी सरकारी स्कूल के टीचर का, राइट।
तो आज की इस वीडियो में हमने जाना TET एंट्रेंस एग्ज़ाम के बारे में। इस एग्ज़ाम को देने के बाद आप डायरेक्ट गवर्नमेंट टीचर तो नहीं बन जाते हैं, लेकिन जब भी गवर्नमेंट टीचर की वैकेंसी आती है तो आप उसे फिल करने के योग्य हो जाते हैं। तो thank you so much for watching this video. अगर आपको हमारी ये वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए, जिससे आने वाली सभी वीडियो की notification आपको मिलती रहेंगे और आप हमारी सभी वीडियो देख पाएंगे। Thank you so much for watching this video.